यूक्रेन पर रूस ने हमला कर दिया है। इस हमले में दोनों पक्षों के 100 सैनिकों की मौत का दावा किया जा रहा है। राजधानी के मुख्य हवाई अड्डे के पास भी गोलियों की आवाज सुनी गई है। रूसी रक्षा मंत्रालय का कहना है कि उसने यूक्रेन के एयरबेस और एयर डिफेंस अपने सटीक हथियारों से नष्ट कर दिए हैं। रक्षा मंत्रालय की ओर से गुरुवार को एक बयान जारी किया गया, जिसमें कहा गया कि रूसी सेना यूक्रेन के मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर को सटीक हथियारों से नष्ट कर रही है। बता दें कि रूसी राष्ट्रपति vladimir putin ने गुरुवार की सुबह यूक्रेन के खिलाफ मिलिट्री ऑपरेशन की घोषणा कर दी है। NATO के मिलिट्री चीफ ने कहा, यूक्रेन हमारे संगठन का सदस्य नहीं है, लिहाजा हम उसकी सीधी सैन्य मदद नहीं कर सकते, लेकिन इसके अलावा कई रास्ते हैं और यूक्रेन को इनके जरिए सहायता पहुंचाई जा रही है। NATO के 30 सदस्य देशों में से कुछ यूक्रेन को हथियार, गोला बारूद और अन्य उपकरणों की आपूर्ति कर रहे हैं, लेकिन वो यूक्रेन के समर्थन में कोई सैन्य कार्रवाई शुरू नहीं कर रहे हैं। एस्टोनिया, लातविया, लिथुआनिया और पोलैंड ने NATO की स्थापना संधि के अनुच्छेद 4 के तहत परामर्श शुरू कर दिया है। NATO के राजदूतों ने कहा, हमने सभी सहयोगियों की रक्षा के लिए अपनी रक्षात्मक योजना के अनुरूप गठबंधन में प्रतिरोध और रक्षा को और मजबूत करने के लिए अतिरिक्त कदम उठाने का फैसला किया है। उधर यूक्रेन में भारतीय राजदूत ने कहा है कि कीव में इंडियन एम्बेसी बंद नहीं होगी, यह पहले की तरह काम करती रहेगी। वहीं विदेश राज्य मंत्री वी मुरलीधरन ने कहा कि विदेश मंत्रालय यूक्रेन से छात्रों सहित लगभग 18,000 भारतीयों को वापस लाने के लिए कदम उठा रहा है। यूक्रेन में हवाई क्षेत्र बंद है, इसलिए भारतीय नागरिकों को निकालने के लिए वैकल्पिक व्यवस्था की जा रही है। यूक्रेन ने बदलते हालात को देखते हुए मार्शल लॉ लागू कर दिया है। इसके अलावा लोगों से शांति बनाने की अपील की गई है और लोगों को सुरक्षित स्थानों पर जाने को कहा गया है। पूर्वी यूक्रेन की कई एयरपोर्ट्स को बंद कर दिया गया है। इसके अलावा बड़ी संख्या में सैनिकों को पूर्व की ओर भेजा गया है। अमेरिका ने कहा है कि वह यूक्रेन को हर तरह की मदद मुहैया कराएगा। फिलहाल खबरों में इतना ही। देश विदेश से जुड़ी खबरें देखने के लिए देखते रहिए Vibrant Live News. निर्भय सत्य, जनता की आवाज।